अब हम क्या लिखना सीखेंगे? ऊ। क्या लिखना सीखेंगे? ऊ। तो मैम सबसे पहले आपको सिखाएँगी ऊ लिखना, ठीक है? और आपको ऊ किसमें लिखना है? हिंदी की कॉपी में। देखिए, ऐसे हिंदी की कॉपी आपको मिलेगी, टू लाइंस कॉपी, उसी में आपको हिंदी लिखनी है। आप एलकेजी में बिग बिग स्क्वायर में लिखते थे ना, अब आपको यूकेजी में उसमें नहीं लिखना है। आपको हिंदी की टू लाइंस की कॉपी लेनी है और उसमें आपको अ से अः लिखना है, ठीक है? चलिए अब मैम आपको बता रही है ऊ लिखना। तो सबसे पहले हम डॉट रखेंगे, जहाँ पे मैम ने डॉट बनाया है, डॉट बनाया है, डॉट से हम लिखना स्टार्ट करेंगे। First half circle, second half circle, touch the line, go up and sleeping line. Sleeping line बनाना आप कभी भी नहीं भूलेंगे। और देखिए मैम ने दोनों लाइन के बीच में लिखा ना, फिर से देखिए, first semi circle, second semi circle, touch the line, go up. ये है उ। अब मैम आपको सिखाएँगी उ। जब आप लिखना सीख लेंगे तो आप अ, आ, ओ, औ और अंग अ भी आसानी से लिख लेंगे, ठीक है? चलिए अब नेक्स्ट अक्षर जो मैम आपको सिखाएँगी वो है ई। कौन सा अक्षर है? ई। कौन सा अक्षर है? ई। चलिए अब मैम आपको सिखा रही है ई। ई में मैम ने बीच में डॉट रखा है। अब देखिए डॉट से हम बनाएँगे स्मॉल स्टैंडिंग लाइन। क्या बनाएँगे? Small standing line, small C, उल्टा C, touch the line, go up and slanting line and sleeping line. ये क्या बन गया? ई। क्या बन गया ये? ई। ई जब बना लेंगे तो आप ई भी लिख लेंगे, ठीक है? अब आप मैम आपको सिखाएँगी ए। क्या सिखाएँगी? ए। तो चलिए पहले मैम आपको दिखाएँगी ए कैसे होता है। ये देखिए मैम ने आपको दिखाया ए, ए से ए। जब आप ए लिखना सीख जाएँगे तो मैं आप आई भी लिख लेंगे। ए में भी मैम ने डॉट रखा है। हम किससे स्टार्ट करेंगे? डॉट से।
Small curve and slanting line. क्या बनाएँगे? स्लांटिंग लाइन। एंड फिर थोड़ी दूरी पे हम स्मॉल स्टैंडिंग लाइन बनाएँगे। Turn and touch the slanting line and sleeping line. Sleeping line ज़रूर बनाएँगे। जब हम ए लिख लेंगे तो हम आई भी लिख लेंगे। तो देखिए मैम ने आपको सिखाया उ, ई एंड ए। ठीक है, चलिए उसके बाद मैम आपको बता रही कि आपको कैसे लिखना है। ये मैम ने आपके लिए एक पेज तैयार किया है, उसमें मैम ने ऊपर अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ऐ और ओ, औ, अंग, आह लिखा है। ठीक है, ये पैटर्न आपके लिए कौन तैयार करेगा? मम्मी। कॉपी में मम्मी तैयार करेंगी। फिर देखिए मैम ने डॉट्स बनाए, सब लाइंस में डॉट्स बनाए। आपको डॉट से ही लिखना शुरू करना है। ठीक है, तो चलिए मैम बता रही है अ लिखना। डॉट पे पेंसिल रखेंगे, First curve, second semi circle, touch the line, go up, sleeping line, standing line और स्टैंडिंग लाइन के ऊपर स्मॉल स्लीपिंग लाइन। ये है अ। अब लिखेंगे आ, first semi circle, semi second semi circle, touch the line, go up, small sleeping line, one standing line, second standing line. आ में कितनी स्टैंडिंग लाइन होती? टू, और दोनों स्टैंडिंग लाइन के ऊपर स्लीपिंग लाइन। ई मैम ने आपको बताया था डॉट से standing line small, small C, उल्टा C, touch the line, go up and slanting line. और लाइन के नीचे कोई भी अक्षर नहीं आना है, एंड स्मॉल स्लीपिंग लाइन। ऐसे ई लिखेंगे, small standing line, small C, उल्टा C, touch the line, go up and slanting line, small sleeping line. और जहाँ पे आपने स्टैंडिंग लाइन बनाई है ना, वहाँ से आप ऊपर मात्रा लगा देंगे। मात्रा कैसे बनाएँगे? सी की तरह। ठीक, चलिए अब हमने मैम ने ऊ बताया था, ऊ वैसे ही लिखना है। डॉट से start, first semi circle, second semi circle, touch the line, go up. And ऊ में पूरी स्लीपिंग लाइन होती है। आ में स्टैंडिंग लाइन के ऊपर होती है और ऊ में पूरी स्लीपिंग लाइन होती है। ऐसे ही ऊ लिखेंगे, first semi circle, second semi circle, touch the line, go up, स्लीपिंग लाइन और ऊ में क्या होती है? पूंछ। तो हम यहाँ बीच में से पूंछ निकालेंगे, उसको कहाँ टच करेंगे? नीचे वाली लाइन में। ए ए भी हम डॉट से स्टार्ट करेंगे। Curve slanting line small standing line turn and touch the slanting line and sleeping line बनाना कभी नहीं भूलेंगे। आई आई भी डॉट से curve slanting line small standing line turn and touch the slanting line and sleeping line अब आपको आई में मात्रा बनानी है ना, देखिए मैम ने ऊपर बनाई है तो कहाँ से बनाई है? स्टैंडिंग लाइन के ऊपर से। क्या बनाएँगे? Slanting line and small curve ठीक है, अब मैम बता रही हूँ आपको ओ। ओ में सबसे पहले हम क्या लिखेंगे? आ। आ लिखना आपको आता है ना? सबसे पहले आपने लिखा आ। आ में कितनी लाइन होती है? Two standing lines and small sleeping line. अब देखिए मैम ने ओ में ऊपर मात्रा लगी है ना, मात्रा कौन सी लाइन में है? सेकेंड लाइन में। तो सेकेंड लाइन के ऊपर हम स्लांटिंग लाइन बनाएँगे एंड स्मॉल कर्व। ये क्या बन गया? ओ। ऐसे आओ भी हम सबसे पहले आ बनाएँगे। आ लिख लिया आपने। अब आओ में कितनी मात्रा होती है? टू, वन टू, और दोनों स्लांटिंग लाइन सेकेंड लाइन के ऊपर होंगी। देखिए मैम ने सेकेंड लाइन के ऊपर बनाई है दोनों मात्रा, स्मॉल कर्व स्मॉल कर्व। आओ अब अंक, अंक के लिए हम सबसे पहले लिखेंगे अ। अ लिख लिया आपने, स्मॉल स्लीपिंग लाइन बनाई और स्टैंडिंग लाइन के ऊपर डॉट रखेंगे। क्या रखेंगे? बिंदु। लास्ट में क्या आता है हमारा? अह। अह के लिए भी हम क्या बनाते हैं? अ, स्मॉल स्लीपिंग लाइन और अ की स्टैंडिंग लाइन के पीछे हम बनाते हैं टू डॉट्स। ठीक है, चलिए अब तो आपने सीख लिया अ से अह कैसे लिखना है। आपको पूरे पेज में अ से अह लिखना है। ठीक है चिल्ड्रन, आपको समझ में आ गया ना कि अ से अह आपको कैसे लिखना है, और आप पूरा अ से अह लिख के अपनी मम्मा से चेक कराएँगे। आज आप पूरा इतना अ से अह लिखना सीख गए ना। नेक्स्ट वीडियो में मैम आपको नई चीज सिखाएँगे। ठीक है, तब तक के लिए आपको अ से अह अच्छे से सीखना है। Okay, bye bye.